हेलो welcome to aspirin तो आज हम फिर से आ गए हैं एक नए कोर्स को लेकर, जिस कोर्स का नाम रहेगा एरोमेटिसिटी, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है I T JAM D U B H U और आपका ट्वेल्व और बी एस सी लेवल के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो इस लेक्चर को आप पूरा देखिएगा, उम्मीद है आपको पूरा लेक्चर समझ आएगा। तो स्टार्ट करते हैं एरोमेटिसिटी। तो एरोमेटिसिटी में क्या होता है कि एरोमेटिक जो भी मॉलिक्यूल होता है, ठीक है ना, वो केमिस्ट्री में अगर किसी भी मॉलिक्यूल को देखा जाए तो वो सबसे ज़्यादा स्टेबल मॉलिक्यूल होता है। तो क्या होता है कि हर कोई, मतलब हर एक मॉलिक्यूल चाहता है कि वो एरोमेटिक बने, ठीक है। तो उसमें मतलब क्या हुआ कि उससे सबसे पहले पढ़ते हैं हम लोग एरोमेटिक, ठीक है। तो एरोमेटिक किसको बोलते हैं, तो उसमें आप याद रखिएगा कि एरोमेटिक किसको मॉलिक्यूल बोलते हैं, जो साइक्लिक हो पहला। दूसरा क्या है, साइक्लिक ही ना हो, उसके साथ वो प्लेनर भी हो, हर एक कार्बन जो उसके साथ अटैच्ड होगा, कार्बन या फिर कोई भी अदर मॉलिक्यूल जैसे ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर जो भी हो, वो जो है एस पी टू हाइब्रिडाइज होना चाहिए। और तीसरा चीज़ क्या है, वो कॉन्जुगेटेड होना चाहिए। क्या होना चाहिए, कॉन्जुगेटेड। कॉन्जुगेटेड कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि C H two double bond C H single bond C H है। अब जो सी एच सॉरी सी है, उसके साथ क्या क्या हो सकता है क्राइटेरिया, या तो उसे पॉजिटिव चार्ज हो, या उस पर नेगेटिव हो, या उस पर रेडिकल हो, या उस पर लोन पेयर हो, या उसके बाद एक ट्रिपल बॉन्ड हो, या उसके बाद एक डबल बॉन्ड हो, मतलब इस तरीके से वो कंजुगेशन में होना चाहिए। और दूसरा क्राइटेरिया क्या है कि वो जो है वो हकल रूल को फॉलो करना चाहिए, ठीक है। तो हकल रूल हमारा क्या कहता है कि कोई भी मॉलिक्यूल जो four n plus two pi electron rule को फॉलो करता है, इस क्राइटेरिया को फॉलो करता है, तो वो मॉलिक्यूल हमेशा एरोमेटिक होता है। बढ़ते हैं हम आगे। अब देखिए क्या है हमारे पास, दूसरा क्या है, वो है एंटी एरोमेटिक। तो एंटी एरोमेटिक किसको बोलते हैं, देखिए तो इसमें भी क्या है, एंटी एरोमेटिक भी साइक्लिक ही होता है, ठीक है। दूसरा क्या है, वो भी प्लेनार होता है। तीसरा ये भी है कि वो भी एस पी टू होता है, बट एक चीज़ उसमें क्या डिफरेंस होता है, जैसे कि वो एरोमेटिक जो था वो four n plus two pi electron rule follow करता था, लेकिन ये जो है मोबियस रूल फॉलो करता है, मोबियस रूल फॉलो करता है जिसमें four n pi electron system होना चाहिए। तो ठीक है, बस बस एक ही डिफरेंस है कि वो four n plus two follow करता है, ये फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन से फॉलो करता है, ठीक है। तो इसके लिए ट्रिक भी अगर आप अपना है तो यहाँ पे देखिए ट्रिक क्या है कि जो भी मॉलिक्यूल का आप पाई इलेक्ट्रॉन काउंट करेंगे, जितना भी पाई इलेक्ट्रॉन हो, अगर वो चार से डिविजिबल हो जाए तो वो एंटी एरोमेटिक हो जाएगा, और अगर चार से डिविजिबल नहीं हो तो वो एरोमेटिक हो जाएगा। एग्जाम्पल ले तो हम हमारे देखिए यहाँ पे बेंजीन दिया हुआ है, तो बेंजीन में आपको पता है कि यहाँ पे क्या होता है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम होता है। अब आप बताइए क्या सिक्स फोर से डिविजिबल है? नहीं, तो ये फिर क्या है, ये आपका एरोमेटिक मॉलिक्यूल है। और दूसरा हमारा क्या है, यहाँ पे देखिए एक फोर मेंबर रिंग है, दो डबल बॉन्ड है, ठीक है। तो इसमें क्या है, फिर फोर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है और फोर पाई जो है वो फोर से डिविजिबल है, तो मतलब आप बोल सकते हैं कि ये जो है ये एंटी एरोमेटिक है, ठीक है।
अब लेते हैं हम नॉन एरोमेटिक कंपाउंड के बारे में। तो देखिए नॉन एरोमेटिक्स कंपाउंड जो है एरोमेटिक और एंटी एरोमेटिक से पूरी तरीके से डिफरेंट है, ठीक है। क्या है कि आपको कोई भी ऐसा मॉलिक्यूल दिखे जो नॉन प्लेनार है, ठीक है, मतलब एटलीस्ट कोई भी एक एस पी थ्री कार्बन होना चाहिए, ठीक है। दूसरा क्या है कि नॉन कॉन्जुगेटेड सिस्टम होना चाहिए, मतलब no delocalisation of pi electron, मतलब कोई भी वहाँ पे कंजुगेशन नहीं होना चाहिए। और will not follow Huckel rule, या फिर ये भी बोल सकते हैं कि जो मोबियस रूल भी फॉलो ना करे, ठीक है। तो एग्जांपल यहाँ पे हम देखें तो हमें ये फोर मेंबर रिंग दिया हुआ है, एक डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, तो जो जिसमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट है वो आप देख रहे हैं वो एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है, ठीक है। लेकिन अदर जो दो कार्बन है वो तो एस पी थ्री का हाइब्रिडाइज्ड है, तो इसे हम बोल सकते हैं कि ये जो है नॉन एरोमेटिक कंपाउंड है। अब एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा नोट करने वाली बात क्या है कि अगर ये हमारे पास एक कार्बोकेटायन दिया हुआ है, ठीक है, तो उस पर इलेक्ट्रॉन हम कितना काउंट करेंगे, ये इलेक्ट्रॉन काउंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको आगे के लिए। अगर उस पर पॉजिटिव चार्ज है तो वहाँ पे जीरो इलेक्ट्रॉन काउंट करेंगे, अगर नेगेटिव साइन है तो टू इलेक्ट्रॉन काउंट करेंगे, लोन पेयर है तो भी टू इलेक्ट्रॉन, और एक one pi electron pi bond है तो उसको हम लोग टू इलेक्ट्रॉन काउंट करेंगे। उम्मीद है आपको ये लेक्चर समझ आया होगा। धन्यवाद।